आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is the IUPAC name of this compound is. तो इस कंपाउंड का हमको IUPAC नेम लिखना है। तो इस कंपाउंड को एक बार हम ड्रॉ करके देखते हैं। तो ये लगा हुआ है B R C H two C H, यहाँ पर देखिए इस कार्बन से अटैच्ड है C O N H two group, that is amide group, ठीक है ना। तो अमाइड ग्रुप को एक्सपेंड करके हम लिखते हैं ये सी ओ एन एच टू इस कार्बन से अटैच था। देन नेक्स्ट कार्बन पर आप देखिए ये सी डबल बॉन्ड ग्रुप लगा हुआ है। देन आगे C H two C H two C H three. तो किसी भी कंपाउंड का IUPAC नेम लिखते समय सबसे पहले हमको मेजर फंक्शनल ग्रुप चूज करना होता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इस गिवन कंपाउंड में कौन-कौन से फंक्शनल ग्रुप दिए हुए हैं। तो एक फंक्शनल ग्रुप तो हमको कीटोन दिख रहा है और दूसरा अमाइड दिख रहा है। अगर आप प्रेफरेंस ऑर्डर देखेंगे तो अमाइड प्रेफरेंस ऑर्डर में सुपीरियर होता है, तो कार्बन की जो नंबरिंग होगी वो अमाइड के कार्बन से स्टार्ट होगी। मेजर फंक्शनल ग्रुप चूज करने के बाद हम, हमको मैक्सिमम डबल या ट्रिपल बॉन्ड कवर करने होते हैं। सिंस इस क्वेश्चन में, इस कंपाउंड में कोई भी डबल या ट्रिपल बॉन्ड नहीं दिया है, तो जो नेक्स्ट प्रायोरिटी हमारी होगी वो लॉन्ग चेन की होगी। तो कार्बन नंबर वन तो हम अमाइड को ही देंगे, सेकंड तो इसको ही देंगे, बट थर्ड हम इधर भी जा सकते हैं, इधर भी जा सकते हैं। मैंने कहा कि जो, अ, थर्ड नंबर पे प्रायोरिटी दी जाती है वो दी जाती है लॉन्ग चेन को, तो हम इधर मूव करेंगे थ्री फोर फाइव एंड सिक्स, ठीक है। अब ब्रांचेस कौन कौन सी हो गई, एक ये ब्रांच हो गई और इसको भी अब एज अ ब्रांच ही ट्रीट करेंगे, और इसको एज अ ब्रांच ट्रीट करते हैं तो क्या लिखते हैं, ऑक्सो। जब कीटोन को एज अ ब्रांच ट्रीट करते हैं तो ऑक्सो लिखते हैं। इस, इस ब्रांच का नाम क्या होगा, अ, इस ब्रांच का नाम हो जाएगा ब्रोमोमिथाइल, ठीक है। तो ब्रोमोमिथाइल और ऑक्सो में अल्फाबेटिकली पहले कौन आएगा, ब्रोमोमिथाइल आएगा। तो सेकंड पोजीशन पे लग गया हमारा ब्रोमोमिथाइल, ब्रोमोमिथाइल। उसके बाद थर्ड पोजीशन पे हमारा लगा हुआ है ऑक्सो। देन ये छः कार्बन की चेन है, दैट इज हेक्सेन, हेक्स, और एन हम इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि इसमें कोई भी डबल या ट्रिपल बॉन्ड नहीं है, कोई भी अनसेचुरेशन नहीं है कंपाउंड के अंदर, हेक्सेन। और इसके लिए जो हम, अ, सफिक्स लगाते हैं दैट इज अमाइड, तो हेक्सेनामाइड हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो हमारा आंसर है वो ऑप्शन ए से मैच कर रहा है, ये हमारा आंसर हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।